नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Farming adda पे। आज हम बात करेंगे कि अगर आपके गन्ने में लगातार मोथे की दिक्कत आ रही है और आप बार बार उसकी गुड़ाई करते हैं परंतु उसके बाद में भी motha आपके खेत से ख़त्म नहीं हो रहा है, तो उस स्थिति में आपको क्या करना चाहिए जिससे कि आपका मोथे की दिक्कत जड़ से ख़त्म हो जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी दोस्तों कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि किसान भाइयों मोथे की दिक्कत काफ़ी बड़ी है, क्योंकि यह ऐसा घास है अगर आप उसकी शाम को गुड़ाई करते हैं और सुबह तक वह फिर ऊपर से निकल आता है। तो इसका कंट्रोल कैसे किया जाए जिससे कि आपकी बहुत ही कम लागत में काफ़ी अच्छा इसका आपको रिजल्ट भी देखने को मिले। किसान भाइयों जो धानुका कंपनी है उसका एक प्रोडक्ट है सेम्प्रा, उसको आप यूज कर सकते हैं। उसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमने देखा क्योंकि हम ही उस उसको लगातार यूज करते आ रहे हैं और काफ़ी अच्छा उसका रिस्पांस मोथे के प्रति आता है। अगर हम बात करें दोस्तों इसके केमिकल कंपोजिशन की, तो इसका जो केमिकल कंपोजिशन होता है उसमें किसान भाइयों halosulfuron methyl seventy five W D G form में यह किसान भाइयों होता है। इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। जो किसान भाइयों अगर इसकी डोज की बात करें सेम्प्रा की, तो यहाँ हमारी 36 ग्राम एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहती है गन्ने के लिए, और इसका कोई भी साइड इफेक्ट आपके गन्ने की फसल पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। और इसका अगर आप कट वाली नोजल से आपको इसका स्प्रे करना है, और किसान भाइयों जो इसका जो रिजल्ट है वो आपको 30 दिन के अंदर आपको इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। परंतु इसमें किसान भाइयों आपको जो ज़रूरी बात का यह ध्यान रखना है, जब आप इस सेम्प्रा का उपयोग अपनी गन्ने की फसल में करें तो आपके खेत में पर्याप्त नमी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपके खेत में नमी पर्याप्त होगी तभी यह प्रोडक्ट आपके गन्ने में अच्छे से रिस्पॉन्स कर पाएगा। अगर आपका नमी अच्छी नहीं होगी तो उस, उस स्थिति में आपके गन्ने की फसल पे इसका प्रभाव पड़ सकता है। अच्छी नमी हो, हो तभी आप सेम्प्रा का यूज करें। अगर आपके किसान भाइयों खेत में नमी नहीं है तो उससे पहले आप उसमें खेत में पानी लगा लें, और जब उसमें चलने लायक उसमें नमी हो जाए तब आप जो सेम्प्रा है इसको आप अपने छत्तीस ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसको अपने खेत में स्प्रे कर दें, जिसका कि किसान भाइयों तीस दिन के अंदर काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। जब आप किसान भाइयों स्प्रे करें इसकी, उसके सात दिन के पश्चात आपको दोबारा फिर गन्ने में पानी लगाना होगा, जिससे कि उसमें पर्याप्त नमी लगातार बनी रहे, जिससे कि इसका जो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है सेम्प्रा का आपको देखने को मिले। और जो सेम्प्रा होती है किसान भाइयों, यह हमारा जो motha घास होती है, इसकी जो जड़ें होती हैं नीचे, जिसको हम लोग गांठी बोलते हैं, उसको यह अच्छे से गला देता है, जिससे पश्चात ये motha की जो प्रॉब्लम है हमारे गन्ने से सदा के लिए समाप्त हो जाती है, क्योंकि इसकी जो जड़ें हो में जो गांठें होती है उनको अच्छे से सड़ा देता है, गला देता है, जिससे कि पश्चात motha हमारे एक फील्ड में दोबारा आपको देखने को नहीं मिलेगा। और इसके किसान भाइयों एक महीने के पश्चात आप दोबारा फिर इसमें पानी लगा सकते हैं। आपको नमी अगर अच्छे से बनाए रखेंगे तभी इसका किसान भाइयों रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें किसान भाइयों इसके प्राइस की तो इसका जो छत्तीस ग्राम का जो पैक आता है उसकी अगर प्राइस की बात करें तो अट्ठारह सौ रुपये का वो आपको मिलेगा। अट्ठारह सौ का ख़र्चा आपका एक एकड़ के लिए आएगा, परंतु उसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी समय तक आपको देखने को मिलेगा। जो हमारा सेम्परा होता है दोस्तों, या हमारा सिस्टमेटिक हर्बिसाइड होता है, जो कि किसान भाइयों हमारा जो जब हमें मोथे की पत्तियों पे यह पड़ता है तो यह पत्तियों के माध्यम से उसके तने में जाता है और तने में जाने के पश्चात या जिसकी जो नीचे गांठ होती है वहाँ तक जाता है और उसको अच्छे से गला के अपना काम करता है। तो इस प्रकार यह अपना काफ़ी अच्छा प्रभाव हमारी मोथे पे छोड़ता है, जिससे कि मोथे की समस्या सदा के लिए ख़त्म हो जाती है। तो कैसी लगी आपको हमारी जानकारी, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।